Vision for human society, lecture three, relationship, established values, संबंध में भाव, स्थापित मूल्य। डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने समाज में चार कॉम्प्रिहेंसिव ह्यूमन गोल्स के बारे में बात की थी और उनको डिटेल में समझने का प्रयास किया था। अब इस वीडियो में हम परिवार की हार्मनी के बारे में बात करेंगे और हमारे अंदर जो नौ स्थापित मूल्य हैं उनको फिर से समझने का प्रयास करेंगे। परिवार में हार्मनी तब होती है जब हम परिवार में न्याय सुनिश्चित कर पाएं। न्याय सुनिश्चित करने का मतलब है कि हम रिलेशंस को पहचान कर पाएं, यह देख पाएं कि संबंध में मैं का मैं के साथ होता है। यह संबंध भाव यानी फीलिंग्स के आधार पर होता है। इसका मतलब सेल्फ में भाव होते हैं और अभी तक ये नौ भाव पहचाने गए हैं जो हमारे अंदर स्टैब्लिश्ड हैं और डेफिनेट हैं। इन नाइन भावों को जब भी हम पहचान कर पूरा करते हैं, उनके आधार पर जीते हैं और एक्सप्रेस करते हैं, जब हम अपने एक्सप्रेशन का इवैल्यूएशन करते हैं और यह देख पाते हैं कि जो भाव मेरी समझ में आया था, जो भाव मैं एक्सप्रेस करने जा रहा था, मैंने उस भाव को उसी तरह से एक्सप्रेस किया है, तो यह मेरी हैप्पीनेस का एक सोर्स बनता है। साथ ही साथ दूसरे के लिए भी एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट बनाता है। उसी को कहा है म्यूचुअल हैप्पीनेस। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं कि मुझे किसी बात पर गुस्सा आ रहा है और मैं उसका एक्सप्रेशन करता हूँ। गुस्से का एक्सप्रेशन करके मैं तो अच्छा महसूस कर सकता हूँ, लेकिन सामने वाला नहीं। इसलिए यह म्यूचुअल हैप्पीनेस होना आवश्यक है अगर हम न्याय की बात करेंगे तो। यानी सही भाव को पहचान के और एक्सप्रेस करके हम भी सुखी हो पाते हैं और दूसरा भी सुखी हो पाता है। यह सही भाव अभी तक नौ भाव के रूप में पहचाने गए हैं, जो हैं trust, respect, affection, care, guidance, reverence, glory, gratitude और love. यानी विश्वास, सम्मान, स्नेह, ममता, वात्सल्य, श्रद्धा, गौरव, कृतज्ञता और प्रेम। यह नौ भाव हमारे अंदर ही हैं, जिनमें से Trust को हमने फाउंडेशन वैल्यू यानी आधार मूल्य कहा है और love को हमने कंप्लीट वैल्यू यानी पूर्ण मूल्य कहा है। जब भी हम इन नौ भावों को पहचान कर जीना शुरू करते हैं तो जो जीना हमारा होगा दूसरों के साथ वह न्याय संगत कहलाएगा। ये न्याय संगत होने का मतलब है कि ह्यूमन बीइंग का अपनी बेसिक नेचर, अपनी नेचुरल एक्सेप्टेंस जो है, हर एक के साथ संबंध को देखना और भावों के आधार पर जीना, उसके आधार पर जीना हो रहा है। यह न्याय हम फैमिली लेवल से शुरू करते हैं और धीरे-धीरे प्रैक्टिस करके वर्ल्ड फैमिली तक पहुंचते हैं। जब हम हर एक के साथ इन नौ भावों को कंटिन्यूअस फॉर्म में ले पाते हैं, उसको हमने कहा love. जब यह love हर एक मानव के साथ होता है, इन भावों को कंटिन्यूअस लेकर जब हम हर एक मानव के साथ जी पाते हैं, तो उसके आधार पर बनता है अनडिवाइडेड सोसाइटी, यानी अखंड समाज। जब हम love के आधार पर हर एक मानव के साथ जीते हैं, तो इससे हम अखंड समाज के लिए ही प्रयास करते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान देने की जरूरत है कि प्रेम का भाव हर एक के साथ एक समान होगा, लेकिन एक्सप्रेशन अलग होगा। According to role and responsibility that we accepted, जैसे प्रेम का भाव माँ-बाप के लिए, भाई-बहन के लिए, पति-पत्नी के लिए, तीनों के लिए भाव तो सेम है, लेकिन हर एक के साथ भाव का एक्सप्रेशन अलग-अलग है। इस एक्सप्रेशन को ही कहा expressedvalues, जो हम अगली वीडियो में समझेंगे। तो इन नौ भावों को समझना, उनको जीना, परिवार से विश्व परिवार तक जाते हुए यह अखंड समाज का आधार बनता है। अब हम यह जांच लें कि अखंड समाज मेरे लिए डिजायरेबल है या नहीं, क्या यह मुझे नेचुरली एक्सेप्टेबल है? अगर यह दिखता है कि अखंड समाज मेरी डिजायर में आता है, तो फिर यह देख पाएंगे कि उसको पूरा करने के लिए जिन भावों की जरूरत मुझे दिखती है, वो भाव मुझे दूसरों से मिल सकते हैं या वो भाव मैं अपने अंदर ही इंश्योर कर सकता हूँ। ऐसा पूछने पर दो तरह के रिस्पॉन्स लोगों से मिलते हैं। कुछ कहते हैं कि भावों को हम दूसरों से ही पा सकते हैं, तभी हमारे अंदर वो सुनिश्चित होंगे। कुछ लोग यह भी कहते हैं कि दूसरों से भाव नहीं भी मिलें तो भी हम उन्हें अपने अंदर देख सकते हैं और सुनिश्चित कर सकते हैं। अब यह एक जांच का विषय बनता है। तो चलिए इसी दोनों रिस्पॉन्सेस को हम कंपेयर करके यहाँ देखें तो अगर मैं दूसरों से भाव पाने की कोशिश करता हूं तो मुझे क्या आउटकम मिल रहे हैं, और अगर मैं अपने अंदर ही इन भावों को सुनिश्चित कर पाता हूं तो मुझे क्या आउटकम मिल रहे हैं। जब हम दूसरों से भाव पाने का प्रयास करते हैं तो मेरे भावों में एक अनसर्टेनिटी, एक अनिश्चितता, एक फ्लक्चुएशन यानी अस्थिरता बनी रहती है। मैं दूसरों के एक्सप्रेशन के आधार पर अपने भाव बनते देखूंगा, जिसको कि हमने स्क्रीन पर राइट हैंड साइड दिखाया है। दूसरा मेरे जैसा मेरे साथ जी रहा है उसके आधार पर मेरे भाव बनेंगे। वह सही भाव व्यक्त कर रहा है तो मैं सुखी होऊंगा, और अगर नहीं तो मैं दुखी होऊंगा। यानी मेरा सुख दुख दूसरे पर निर्भर है। This indicate that I don't have the right understanding about myself, about my feelings and emotions. In terms of feelings, I am dependent on others. मुझ में सही समझ का अभाव है। यह परतंत्रता, एंस्लेवमेंट की स्थिति कहलाएगी। अब देखें कि मैं इस स्थिति में हूं क्या, और अगर हूं तो क्या इसमें मैं रहना चाहता हूं। दूसरी तरफ देखें तो जब हम दूसरों पर डिपेंडेंट हैं कि हम जो फील करेंगे वो दूसरे के अकॉर्डिंग होगा, जैसा वो मेरे साथ एक्सप्रेस हो रहा है उसके अकॉर्डिंग होगा, तो डेफिनेटली मैं परतंत्र हूं, क्योंकि मैं क्या फील करूं यह मेरे कंट्रोल में नहीं है। ऐसे में किसी ने बुरा कहा तो मुझे बुरा लगेगा, अच्छा कहा तो अच्छा लगेगा। लेकिन जब मुझे बुरा लग रहा है, जब मैं दुखी हूं, तब मैं दुखी होना चाहता हूं। इसको जरा अपने आप से पूछिए। जवाब अगर नहीं है कि मैं नहीं दुखी होना चाहता, मैं तो सुखी होना चाहता हूं, तो इस परतंत्रता से बाहर निकलकर सेल्फ ऑर्गेनाइजेशन यानी स्वतंत्रता की तरफ आना कैसे पॉसिबल हो पाएगा? जब मैं यह समझ पाऊं कि मेरी जो फीलिंग्स हैं वो दूसरों के एक्सप्रेशन पर डिपेंडेंट नहीं है, वो फीलिंग्स ऑलरेडी मेरे अंदर स्टैब्लिश्ड हैं। जब मैं अपने संबंध, इस पूरी व्यवस्था और इस व्यवस्था में जो सह अस्तित्व है उसको देख पाता हूं, समझ पाता हूं, पहचान कर जी पाता हूं, तभी मैं यह समझ पाता हूं कि जो वो भाव मेरे अंदर ही हैं। सही भाव जो डेफिनेट हैं, कंटिन्यूअस हैं, अनकंडीशनल हैं, वो किसी कंडीशन, किसी व्यक्ति, किसी घटना पर निर्भर नहीं है।
मैं जैसे भाव रखना चाहता हूं मैं वैसे रख पाता हूं। दूसरा अगर मेरी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग बिहेव नहीं भी करता है तो भी मैं परेशान नहीं होता हूं, विचलित नहीं होता हूं, क्योंकि अब जो भाव मुझे सहज स्वीकार्य है, यानी अब जो भाव मुझे नेचुरली एक्सेप्टेबल है, वही मैं रखता हूं। इसी को हमने स्क्रीन पर लेफ्ट हैंड साइड दिखाया है। दूसरा क्या चाहता है यह बात मेरे ऊपर हावी नहीं होती। इसी को कहा है right understanding and right feeling is my property, it is not dependent on others. मैं क्या फील करूंगा यह मेरे अधिकार में है। If I am able to live according to this, that means I am in the state of self organisation और स्वतंत्रता। इस स्वतंत्रता को पाने के लिए मुझे क्या ध्यान देने की जरूरत है कि संबंध में जीते हुए मेरा एक्सप्रेशन बिहेवियर के रूप में हो रहा है, लेकिन वो बिहेवियर डिसाइड होगा मेरी फीलिंग्स एंड इमोशंस के बेस पर। इसको आप अपने अंदर भी नोटिस कर सकते हो। आप जो कुछ बिहेव करते हो, क्या वो दूसरों के इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग है या इस आधार पे है कि आपको क्या सही लगता है और आप क्या सोचते हो। इसी को कहा है कि मेरी फीलिंग्स इमोशंस के बेस पर, मेरे थॉट्स के बेस पर मेरा बिहेवियर है, और मेरी फीलिंग्स और थॉट्स इस बेस पर डिसाइड होते हैं कि मेरी समझ कितनी बनी है। इसको ही हमने पहले बताया था कि जितनी समझ बनती है उतना ही मेरे अंदर फीलिंग्स एंड थॉट्स राइट होते हैं, और जितना मेरे फीलिंग्स एंड थॉट्स राइट होते हैं उतना ही मैं उन्हें राइटली अपने बिहेवियर के रूप में एक्सप्रेस करता हूँ। तो एक कनेक्शन है मेरी समझ, उसके साथ मेरे भाव विचार और उसके साथ मेरे व्यवहार में। जितनी समझ वैसे भाव विचार और उसी के आधार पर व्यवहार, यानी व्यवहार इस आधार पे बन रहा है कि मेरी समझ कितनी बनी है। अगर भाव सही नहीं है तो व्यवहार चाहे जितना अच्छा करने का प्रयास कर लें वह पूरा नहीं पड़ता। हम अपने भाव को व्यवहार में व्यक्त ना भी करें पर हम अपने आप में परेशान रहते हैं। इसलिए व्यवहार के सही होने के लिए भाव विचार का सही होना आवश्यक है। हम व्यवहार दूसरों के साथ ना भी कर रहे हों तो भी अपने आप में आराम में रहने के लिए संबंध और व्यवस्था का भाव विचार आवश्यक है। यह स्वतंत्रता की तरफ जाने का तरीका है। इस स्वतंत्रता में जाने के लिए वो मैं क्या करूंगा, that I have to ensure right understanding in myself then I will be able to have right feeling. Right feeling means I have harmony in the activities of self that can be identified as happiness. जितना सेल्फ में हार्मनी होगी उतना ही बॉडी से एक्सप्रेशन हार्मोनियस होगा। दूसरे मानव के साथ फिर वह हार्मनी बिहेवियर के रूप में एक्सप्रेस होगी। दूसरा, उस राइट बिहेवियर से मेरी राइट फीलिंग का आस्वादन यानी टेस्टिंग करेगा और सुखी होगा, और मैं भी उस बिहेवियर का इवैल्यूएशन करके सुखी होऊँगा। इसी को कहा है म्यूचुअल हैप्पीनेस यानी उभय सुख। इसको अगर और सिंपल भाषा में कहूं तो मेरे अंदर सही समझ है, उसके आधार पे मेरे अंदर सही भाव बने, और ये सही भाव का क्राइटेरिया क्या है कि मैं अपने आप में सुखी हूँ। उस सही भाव के आधार पर मेरे अंदर सही व्यवहार हुआ। इस सही व्यवहार को जब दूसरे ने नोटिस किया तो उसे भी अच्छा लगा, यानी मैं भी सुखी हूँ, सामने वाला भी को भी अच्छा लग रहा है। इसी को कहा उभय सुख। अब प्रश्न उठता है कि संबंध में कौन सी फीलिंग हमें नेचुरली एक्सेप्टेबल है। तो जब right feeling and right understanding ensure करने जाते हैं तो दिखाई देता है कि अगर हम इन नाइन फीलिंग्स को इंश्योर कर लें तो सही यही हमारे लिए राइट फीलिंग कहलाएगी। इसको अब हम वन बाय वन समझने का प्रयास करेंगे। ऑल्दो हमने सेकेंड ईयर के कोर्स में इस पर ध्यान दिया था और इनको एक बार जाना था, लेकिन एक बार फिर से नए सिरे से इसे समझने का प्रयास करते हैं ताकि एक रिवीजन भी हो जाए। ठीक, तो वन बाय वन लेते हैं। सबसे पहले Trust की फीलिंग, जो एक फाउंडेशन वैल्यू है। Trust यानी विश्वास। विश्वास के भाव का अर्थ है feeling of assurance in continuity on the intention of other. दूसरे की इंटेंशन पर अगर मुझे निरंतरता में आश्वस्ति है, एश्योरेंस है, तो यही विश्वास है। और यह आश्वस्ति मैं अपने आधार पर डेवलप करता हूँ, सिर्फ दूसरे के व्यवहार के आधार पर नहीं, क्योंकि दूसरे का व्यवहार मेरे अंदर कभी विश्वास तो कभी अविश्वास उत्पन्न कर सकता है। सामने वाला मेरे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग सही व्यवहार करता है तो मैं उस पर विश्वास करूँगा, और अगर उसने मेरी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं करा तो अविश्वास होगा। अब खुद सोचो, क्या ये क्राइटेरिया सही है? जिस पर अभी मैं पूर्ण विश्वास कर रहा था, अब उस पर अविश्वास हो रहा है। क्यों? क्योंकि मेरा जो भी विश्वास का आधार है वो दूसरे का सिर्फ व्यवहार है, जिसको कि हमने राइट हैंड साइड में दिखाया है क्वेश्चन मार्क के साथ। दूसरे का व्यवहार अगर मेरे विश्वास के आधार के रूप में निकल के आ रहा है तो ये डेफिनेटली फ्लक्चुएटिंग रहेगा, अनसर्टेन रहेगा। इससे क्या होगा, ऐसे में उस व्यक्ति पर तो शायद कोई असर ना पड़े, परंतु मेरा सुखी या दुखी होना उसके व्यवहार पर डिपेंडेंट हो जा रहा है और डिपेंडेंसी मैं चाहता नहीं। तो मुझे क्या करना है, मुझे अपने आप को राइट स्क्रीन में जो लेफ्ट हैंड साइड दिखाया गया है उस तरफ शिफ्ट होना है। कैसे? तो फिर Trust कैसे इंश्योर हो, इसको देखें तो Trust के लिए हम इंटेंशन एंड कॉम्पिटेंस यानी अपनी सहज स्वीकृति, दूसरे की सहज स्वीकृति और योग्यता दोनों को देखेंगे, दोनों को समझेंगे और दोनों को कंसिडर करेंगे। दोनों का अलग-अलग इवैल्यूएशन कर पाए तो हम Trust इंश्योर कर पाते हैं। जहां कॉम्पिटेंस के आधार पर इंटेंशन को नहीं मानते, वरन इंटेंशन को समझकर कॉम्पिटेंस को देखते हैं, जांचते हैं और परखते हैं। जैसे मेरी इंटेंशन किसी को भी दुखी करने की नहीं है, वैसे ही दूसरे की इंटेंशन भी किसी को भी दुखी करने की नहीं है। और जैसे हर बार हर एक के साथ अपनी इंटेंशन के अकॉर्डिंग जीने में मेरी कॉम्पिटेंस कम पड़ जाती है, वैसे ही दूसरे की भी हर बार हर एक के साथ अपनी इंटेंशन के अकॉर्डिंग जीने की योग्यता कम पड़ रही है। अगर ये समझ हम में नहीं बनती तो जब भी सामने वाला अपनी योग्यता में कम पड़ता है, हम उस पर डाउट करने लगते हैं कि उसकी इंटेंशन ही खराब है, इसलिए उसने गलत किया। यह डाउट मेरे अंदर आया, Trust भी मेरे अंदर ही था, सामने वाले ने सिर्फ अपनी समझ से अपना एक्सप्रेशन दिया है। डाउट हुआ तो मैं परेशान हो गया। उस डाउट को रिजॉल्व करने की जिम्मेदारी फिर किसकी बनेगी? तो ऑब्वियसली मेरी ही बनेगी। अब यह Trust इंश्योर हो रहा है, यह कैसे कंफर्म होगा? तो an indicator of feeling of assurance is not only absence of opposition and irritation and anger, but rather the willingness and thought to be a help to the other. मेरे अंदर उस व्यक्ति के लिए क्रोध, खीज, विरोध नहीं होता है, बल्कि हम परस्पर पूरकता के अर्थ में भागीदारी कर पाते हैं और सहयोग के बारे में सोच पाते हैं। अगर मेरे अंदर Trust है तो हैप्पी मैं भी मैं ही हूँ, और मेरे अंदर डाउट है तो दुखी भी मैं ही हो रहा हूँ। इसलिए ही कहा कि यह फीलिंग हमारे अंदर है, दूसरे से नहीं मिल रही। दूसरा सिर्फ अपनी समझ, अपनी कॉम्पिटेंस से एक्सप्रेशन दे रहा है और उसका इवैल्यूएशन मैं अपनी समझ से कर रहा हूँ। अब Respect को देखें तो Respect को हिंदी में कहते हैं सम्मान। सम्मान का मतलब है ठीक-ठीक आकलन, सही आकलन। अब सही आकलन कैसे होगा With the help of evaluating the intention of other person. जब हम उसकी इंटेंशन और उसकी कॉम्पिटेंस को सही सही पहचान पाएंगे, यही उसकी Respect है। अगर मैं किसी व्यक्ति के साथ अपना जीने का कोई भी प्रोग्राम बना रहा हूं, उसमें मैं उस व्यक्ति के लिए सम्मान का भाव रखता हूं या नहीं रखता हूं, यह इस बात से डिसाइड होगा कि मैं उस व्यक्ति का किस तरह का इवैल्यूएशन कर रहा हूं। अगर मेरा इवैल्यूएशन का आधार व्यक्ति की इंटेंशन एंड कॉम्पिटेंस है और मैं यह देख पा रहा हूं कि व्यक्ति की इंटेंशन सही की ही है, बस उसके अकॉर्डिंग कॉम्पिटेंस कम पड़ती जा रही है, तो उस व्यक्ति के लिए सम्मान का भाव खत्म नहीं होगा, कम नहीं होगा, गुस्सा नहीं आएगा, खीज नहीं होगी, बल्कि उस व्यक्ति के लिए सम्मान बना रहेगा और उसकी कॉम्पिटेंस को बढ़ाने के लिए जितना एफर्ट हो सकता है वो मैं कर पाऊंगा। इस तरह से Respect को इंश्योर कर पाते हैं। अब यह राइट इवैल्यूएशन होगा कैसे? जब हम यह देख पाएंगे कि हमारा लक्ष्य, कार्यक्रम और क्षमता एक जैसी है, जिसको हमने इंटेंशन बोला है। अब हम अपनी इंटेंशन को देखें, मेरा लक्ष्य पर्पस क्या है कि मैं अपने आप को सुखी रखना चाहता हूं और समृद्ध होना चाहता हूं, साथ ही साथ सुखी समृद्धि की निरंतरता चाहता हूं। दूसरे के लेवल पर देखूं तो उसका लक्ष्य क्या दिखाई दे रहा है, वो भी अपने आप को सुखी और समृद्ध रखना चाहता है और उसकी निरंतरता चाहता है। इस बात को अगर मैं देख पा रहा हूं तो मैं यह कह पाऊंगा कि हम दोनों का लक्ष्य एक ही है। अब यह लक्ष्य पाने के लिए करना क्या है, तो इसके लिए कुछ प्रोग्राम बनेगा। प्रोग्राम या कार्यक्रम देखें तो कार्यक्रम हम दोनों के पास सेम है। कैसे? जो भी मैं एफर्ट करूंगा सुखी और समृद्ध होने के लिए, वो अपने जीने के चार आयाम यानी चार लेवल्स ऑफ लिविंग में ही करूंगा। और वो कौन से हैं? इंडिविजुअल, फैमिली, सोसाइटी और नेचर। इन पर ही मेरे एफर्ट्स होंगे। इनसे अलग, इनसे बाहर जाकर मेरे पास एफर्ट करने का कोई स्कोप नहीं है। तो जो भी मेरे सुखी और समृद्ध होने के लिए जीने का कार्यक्रम बनेगा वो इतना ही बनेगा कि मैं इन चार स्तर की व्यवस्था में हार्मनी इंश्योर करते हुए जी पाऊं। ये कैसे होगा? जब मैं इन चारों स्तर की व्यवस्था को अंडरस्टैंड करूंगा। दूसरे व्यक्ति के लिए अगर मैं देखता हूं तो उसके सुखी समृद्धि के अर्थ में जीने का कार्यक्रम क्या होगा, तो वो भी इन चार स्तर की व्यवस्था को समझ के जीने की कोशिश कर सकता है और हम सब ये कोशिश कर भी रहे हैं। तो हम सब मानव इन चार स्तर की व्यवस्था में ही जीने का कार्यक्रम बना पाते हैं, अतः हम दोनों का कार्यक्रम यानी प्रोग्राम भी सेम है। तो अब हम दोनों का पोटेंशियल या क्षमता क्या होगा? पोटेंशियल में मेरे पास सोचने और करने के लिए इच्छा, विचार, आशा की पावर है, डिजायर, थॉट एंड एक्सपेक्टेशन की पावर है, और यह कंटिन्यूअसली मेरे अंदर बनी हुई है, कंटिन्यूअसली मेरे अंदर चल रही है और इसको ही हर बार मैं रेफर करता हूँ। मेरी यह इच्छा, विचार, आशा जितनी ही नेचुरल एक्सेप्टेंस के अकॉर्डिंग चलती है, उतना ही मैं सुखी होता हूँ, उतना ही मैं लक्ष्य को पूरा कर पाता हूँ। दूसरे के लिए देखूं तो उसके पास पोटेंशियल कितना है, तो उसके पास भी पोटेंशियल इतना ही है कि वो भी जो कुछ कर रहा है, जैसे भी जी रहा है, वो भी उसकी इच्छा विचार आशा के अकॉर्डिंग ही जी रहा है। उसकी जितनी समझ बन पाई है इस इच्छा विचार आशा को लेकर और अपनी नेचुरल एक्सेप्टेंस को लेकर, वो उसी के अकॉर्डिंग एफर्ट करेगा। इन तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हम दोनों ही एक जैसे हैं। अगर दोनों का purpose, programme and potential same है तो हम दोनों सेल्फ में सेम हुए। हाँ, बॉडी के लेवल पर फीचर्स अलग होंगे, लेकिन सेल्फ के लेवल पर हम दोनों सेम हैं। तो फिर हम दोनों में अंतर क्या होगा? तो वह अंतर होगा कॉम्पिटेंस के लेवल यानी योग्यता में। जितना मुझे पता है, हो सकता है उससे अलग आपको पता हो। जैसे हम दोनों शिक्षा हासिल करके समझदार बनकर नौकरी के आधार पर समाज में अपना कुछ कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं और परिवार के लिए सुविधाएं पाना चाहते हैं। यहाँ हम दोनों सेम हैं, लेकिन शिक्षा में मुझे जिस सब्जेक्ट या ब्रांच में इंटरेस्ट है, आपको उससे अलग ही सब्जेक्ट या ब्रांच में इंटरेस्ट है। यहाँ आप अपनी पसंद के विषय में पढ़ाई करते हैं, दूसरा अपनी पसंद के विषय में। ये योग्यता में अंतर है। यहाँ पर्पस, प्रोग्राम एंड पोटेंशियल, इन तीनों में समानता देखकर कॉम्पिटेंस में जब मैं जांचने पर रखने जाता हूं तो मेरा राइट इवैल्यूएशन का बेस बनता है, जिसमें मैं यह देख पाता हूं कि अगर आपकी योग्यता सही को समझकर सही जीने की मेरे से ज्यादा है तो मैं आपसे सीखने को तत्पर हूं, और अगर मेरी योग्यता आपसे ज्यादा है तो आपकी मदद करने को तैयार हूं। I will be feeling the responsibility to help you to develop your own right understanding, to develop the competence to live in relationship. इस बेस पर यह कहा जा सकता है that other is similar to me, we are complementary to each other. दूसरा मेरे जैसा ही है और एक हम एक दूसरे के पूरक हैं। लेकिन यह तब होगा जब आप भी उस रिलेशनशिप में मेरे साथ एश्योरेंस फील करोगे और मेरे साथ सीखने को तैयार होंगे। अब सम्मान इंश्योर होता है तो उसके बेस पर हम स्नेह, ममता और वात्सल्य को शो कर पाते हैं। स्नेह यानी affection का मतलब क्या है? I am able to see a relation, a connection, a feeling of bonding with you. I am able to accept you as my own. ये फीलिंग आएगी affection के रूप में। लेकिन यह फीलिंग कब आएगी? When we will live with the feeling of trust and respect. इस Trust एंड Respect के बेस पर जीते हुए मैं आपके साथ आश्वस्त हूँ, उसमें मैं सेम देख पा रहा हूँ आपकी और मेरी इंटेंशन को। साथ ही एक दूसरे की कॉम्पिटेंस को बढ़ाने में जो एक दूसरे को मदद करने की जरूरत है, मैं उसके लिए भी अपने आप को तैयार कर पा रहा हूँ कि मैं अपनी कॉम्पिटेंस एंड एबिलिटीज को बढ़ाने में आपकी हेल्प ले पाऊंगा और आपकी एबिलिटीज को बढ़ाने में मदद कर पाऊंगा। इसके लिए मैं आपके साथ जीने का प्रोग्राम बनाने को तैयार हूँ। इसी को कहा है affection. We are able to accept the other as being related to us. This feeling of acceptance of the other as being related is the feeling of affection. We start becoming responsible in the relationship. यही फीलिंग आज के वक्त में मिसिंग दिखाई देती है। हम आज के वक्त में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, एक दूसरे पर डिपेंडेंट भी हैं, लेकिन वो affection फील नहीं कर पा रहे। क्यों? क्योंकि हम एक दूसरे के साथ ऑपोजिशन एंड कंपटीशन की फीलिंग में भी आ रहे हैं, और यह इसलिए क्योंकि Trust एंड Respect इंश्योर नहीं हो पा रहा है। यह इंश्योर हो पाएगा तो affection भी फील होगा। Affection होगा तो उसके रिफ्लेक्शन या आउटकम के रूप में ममता और वात्सल्य भी आएगा। ममता का मतलब क्या है? दूसरे के शरीर के लिए मुझ में एक जिम्मेदारी का भाव है, और वात्सल्य का मतलब है दूसरे के सेल्फ के लिए मुझ में जिम्मेदारी का भाव है। दूसरे के लिए मैं क्या जिम्मेदारी पूरी कर सकता हूँ? तो पहली, उसके शरीर का पोषण संरक्षण हो सके, उसमें जितनी मैं मदद कर सकूं उसके लिए मैं अपने आप को तैयार करूंगा। दूसरी, दूसरे को जिम्मेदार समझदार बनने में जितनी मदद की जरूरत है उतना मैं कर सकूं, उसके लिए भी मैं अपने आप को जिम्मेदार समझदार बनाऊं। The responsibility and commitment for nurturing and protection of the body of my relative is care, and the responsibility and commitment for ensuring right understanding and right feeling in the self of my relative is guidance. लेकिन यह तब होगा जब यह दोनों ही भाव मेरे अंदर इंश्योर हों, with the help of feeling of affection. इसीलिए ही कहा, a natural outcome of affection, accepting the other, are the feelings of care and guidance. अब care guidance इंश्योर होगी तो श्रद्धा के भाव को हम देखें। श्रद्धा का भाव देखें तो श्रद्धा का मतलब है व्यक्ति में जो श्रेष्ठता है उसकी स्वीकृति का भाव, the feeling of acceptance of excellence in my relative. Excellence या श्रेष्ठता का मतलब क्या है, इसको समझने के लिए आप उस व्यक्ति को याद कीजिए जिसे आप श्रेष्ठ या एक्सीलेंट पर्सन मानते हैं। क्या आप उसे एक्सीलेंट इसलिए मानते हैं क्योंकि ज्यादातर लोग उससे डरते हैं, या वो गलत काम करता है, दूसरों को परेशान करता है, या आप उन्हें हमेशा हर एस्पेक्ट में सही जीता हुआ पाते हैं? तो श्रेष्ठता या एक्सीलेंस का मतलब है जो सही है उसे समझना और सही जीना। सही क्या है?
जो व्यवस्था है, हार्मनी है, उसे समझना और हार्मनी में जीना सभी आयामों में, यानी स्वयं में, परिवार के सदस्य के रूप में, समाज के सदस्य के रूप में और प्रकृति अस्तित्व की इकाई के रूप में। सिर्फ एक दो बार नहीं, कभी-कभी नहीं, निरंतरता में जीना। Understanding harmony and living in harmony at all four levels of living that leads to continuous happiness. इस श्रद्धा का एक्सप्रेशन होता है पूजा, वर्शिप के रूप में। और वह एक्सप्रेशन क्या है कि आप में जो श्रेष्ठता डेवलप हुई है वही मैं अपने अंदर लाने का प्रयास कर रहा हूं। जैसे हम अपने बड़ों या इष्ट के लिए श्रद्धा भाव रखते हैं और उनमें जो अच्छाइयां हैं उन्हें अपने अंदर डेवलप करने की कोशिश करते हैं। हमें विश्वास होता है वो सब जानते हैं, वो सब सही करेंगे। साथ ही साथ उनके लिए हमारे अंदर सम्मान का भाव होता है, उनको अपने के रूप में स्वीकारते हैं और उनसे सीखने को तैयार होते हैं। क्यों? किस लिए? कि जिस तरह से हर क्षेत्र में, हर आयाम में वो सही जी रहे हैं, वैसे ही हम भी बन पाए, हम भी जी पाए। तो जो प्रयास हम कर रहे हैं वही पूजा है और जो भाव हमारे अंदर है वह श्रद्धा है। यह श्रद्धा का भाव सिर्फ छोटों का बड़ों के लिए हो ऐसा आवश्यक नहीं है, बड़ों के अंदर भी छोटों के लिए श्रद्धा का भाव हो सकता है। भाव मुख्य है और यह किसी भी उस व्यक्ति के लिए हम फील कर सकते हैं जिन्हें हम चार आयामों में सही जीता हुआ पाते हैं। लेकिन इसमें अगर कंपटीशन या जेलसी की फीलिंग आ रही है तो यह एक बैरियर का काम करता है। कंपटीशन है, हम दूसरों से आगे बढ़ने या दूसरों को पछाड़ने की इच्छा रख रहे हैं तो इसका मतलब श्रद्धा नहीं है। दूसरों की एक्सेलेंस को हमने नहीं स्वीकारा है। एक्सेलेंस में हम दूस, एक दूसरे की मदद करते हैं कि वो भी श्रेष्ठ हो जाए और मैं भी श्रेष्ठ हो जाऊं, लेकिन कंपटीशन और स्पेशल बनने में हम सिर्फ अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इसीलिए कहा कि अगर श्रद्धा का भाव है तो कंपटीशन नहीं होगा। कंपटीशन नहीं होगा तो जेलसी नहीं होगी, कोई नेगेटिव फीलिंग नहीं होगी। फिर क्या होगा? तो होगा गौरव और कृतज्ञता। अगर एक्सीलेंस की स्वीकृति है, उसके लिए श्रद्धा हम फील कर पा रहे हैं, तो गौरव और कृतज्ञता का भाव आएगा। गौरव का मतलब क्या है कि दूसरा अपने आप को एक्सीलेंस के लेवल पर लाने के लिए जो भी प्रयास कर रहा है, मैं उसके उन प्रयासों को नोटिस कर रहा हूं और पूजा के रूप में मैं खुद भी प्रयास कर रहा हूं कि मैं उसके जैसा हो जाऊं, उस लेवल तक पहुंच जाऊं। ऐसे में जो भी व्यक्ति डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेरे प्रयास में मदद कर रहे हैं, उनके लिए जो जो भाव आएगा, जो थैंकफुलनेस आएगी, उसे कृतज्ञता कहा है। So the feeling we have towards people who are making efforts for excellence, we are able to appreciate their efforts and accept them. This is glory. And the ability to recognize, appreciate the help we have received is gratitude. इसे एक छोटे से एग्जाम्पल से देखते हैं। हालांकि ये एग्जाम्पल इन भावों के लिए कंप्लीट नहीं है, फिर भी एक आइडिया मिलेगा आपको। हमारे टीचर्स क्लास में एक टॉपिक सबको एक साथ पढ़ाते हैं। वह टॉपिक मेरे साथी को भी तो अच्छे से समझ में आ गया और फ्री टाइम में वह उसे अच्छे से प्रैक्टिस कर रहा है, लेकिन उसी टॉपिक में मुझे कुछ डाउट है। मैं किससे डाउट डिस्कस करूंगा? एक तो अपने टीचर या सेकंड ऑप्शन में उस बच्चे से जो समझ कर अभ्यास कर रहा है, है या नहीं? अगर मुझे कुछ डाउट आया है किसी टॉपिक पे जो टीचर ने पढ़ाया था, तो या तो मैं टीचर से पूछूंगा या फिर अगर मैं उनसे थोड़ा हेजिटेशन फील कर रहा हूँ तो मैं एटलीस्ट उस बच्चे को ढूंढूंगा जिसको वो टॉपिक समझ में आ गया है, मुझे कंफर्म है कि वो समझ गया है। सेकेंड ऑप्शन में मैंने यह स्वीकारा कि ये मेरा दोस्त या क्लासमेट मुझसे ज्यादा जानता है और बेहतर बनने में का लगातार प्रयास कर रहा है, तो उसके लिए गौरव का भाव है। फिर वह क्लासमेट मुझे भी वह टॉपिक अच्छे से समझा देता है, मेरे डाउट्स क्लियर कर देता है, तो मैं उसके लिए Gratitude फील करता हूँ। यह भाव किसी उम्र या पद से सीमित नहीं है, यह किसी के लिए भी हम फील कर सकते हैं जिसको हम सही जीते हुए देख पाते हैं और उससे सीखने का प्रयास करते हैं। जब यह सभी फीलिंग्स कंटिन्यूटी में हमारे अंदर स्टैब्लिश हो जाती हैं और हर एक के लिए सेम भाव होता है, इसी को कहा है प्रेम। प्रेम इसलिए कहा क्योंकि प्रेम में हम एक समभाव के साथ होते हैं, इसलिए प्रेम एक या दो या कुछ के साथ नहीं होता, हर एक के साथ होता है। फिर हम हर एक को संबंधी के रूप में स्वीकार पाते हैं क्योंकि हर एक के साथ हम एक कनेक्शन भी देख पाते हैं। यहाँ हर एक में सिर्फ ह्यूमन ह्यूमन रिलेशन नहीं होता, हर एक में human rest of the nature relation भी आएगा। ऐसे में मैं यह देख पाऊंगा कि यह जो पेड़ पौधे पंछी जानवर हैं, इनका होना मेरे होने के लिए कैसे आवश्यक है। फिर इनके लिए मेरे में जो जिम्मेदारी का भाव है, इनके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, यह मुझे समझ बनेगी। मानव और प्रकृति तक मैं कंटिन्यूटी में सोच पाता हूँ, सबके साथ एक कोएग्जिस्टेंस देख पाता हूँ। यही प्रेम का भाव है। इसीलिए कहा, love is a feeling of being able to see interconnectedness with all the feelings that I am in coexistence with all the person, with all the units that I am in coexistence. I am connected, related to every human being and every unit in existence is the feeling of love. और इस love की फीलिंग का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? तो Trust है। इसीलिए Trust यानी विश्वास को फाउंडेशन वैल्यू कहा गया है। Trust क्या है? तो स्वीकृति का भाव, और यह स्वीकृति का भाव ही किसी भी रिलेशन का आधार है। यही किसी भी रिलेशन में मिनिमम एक्सपेक्टेड होता है। और प्रेम एक कंप्लीट वैल्यू कही गई। क्यों? क्योंकि इसके साथ पूर्णता का एहसास होता है। प्रेम के भाव के आधार पर मैं बाकी सभी भावों को जब और जैसे एक्सप्रेस करने की आवश्यकता है वैसे एक्सप्रेस कर पाता हूँ। प्रेम की ही अभिव्यक्ति फिर बाकी भावों के रूप में होती है। अब तक जितनी बात की गई है उसे समअप करें तो फीलिंग तो हमारे अंदर है ही, हमें बस उसे पहचानना है। इन फीलिंग्स के लिए जितना हम इंश्योर होते जाते हैं उतना ही यह डिसीजन आसान होता जाता है कि मैं कैसा जीना चाहता हूँ, मैं कैसे एक्सप्रेस करना चाहता हूँ, और यही हमारे कंडक्ट को डिफाइन या डेफिनेट बनाने में मदद करता है। क्योंकि जब वो भाव मैं अपने अंदर पहचान जाता हूँ तो मैं उन्हें इंश्योर करके फील करने के लिए दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं हूँ, और ऐसे में मेरा कंडक्ट मेरे अकॉर्डिंग होता है और यह कंडक्ट फिर डेफिनेट होता है। इसका आधार अपने अंदर ये नौ सही भाव हैं। अब बस हमें अपने पर ध्यान देने की जरूरत है कि मैं इन भावों में कितना अपने अंदर क्लैरिटी और कंफर्मेशन कर पाया हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम इन नौ स्थापित मूल्यों के लिए नौ शिष्ट मूल्य यानी expressed values पर डिस्कशन करेंगे। अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। आगे और भी कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for today.